एड्यू फॉर इलेक्ट्रिकल में आप सभी का स्वागत है। हम लोग यहाँ पर YOUTH BOOK EXPLANATION देखने जा रहे हैं, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, open coil winding is used in. Hindi में बोल रहा है ओपन ओपन कॉइल वाइंडिंग प्रयोग की जाती है। पहला ऑप्शन है डीसी मशीन में, दूसरा है both AC and DC machine, third है एसी मशीन, फोर्थ है neither AC nor DC machine. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, एसी मशीन। जो हम लोग ओपन कॉइल वाइंडिंग जो यूज़ करते हैं वो एसी मशीन में यूज़ करते हैं। अब हम लोग देख लेते हैं कि ओपन कॉइल वाइंडिंग किस तरह का होता है। एक्चुअली होता है ये ये देखिए यहाँ पर हमने स्टेटर को दिखाया, ये हमारा स्टेटर पार्ट है, ये हमारा रोटर पार्ट है, ठीक है। स्टेटर पार्ट में जो स्लॉट्स बने हुए हैं उसमें हम हमने ओपन रखा है, स्लॉट्स को ओपन रखा है, ठीक है, और आसानी से हम उसमें वाइंडिंग को डाल देते हैं, ठीक है। तो ये बहुत इजी होता है इसको मतलब बनाना, इसमें वाइंडिंग को बिल्ड करना, मतलब वाइंडिंग को डालना, और इसमें आसानी होता है। और एक और आसानी ये होता है कि अगर आपको कोई फॉल्ट हो जाता है, मान लीजिए वाइंडिंग में कहीं फॉल्ट हो जाता है, तो उस फॉल्ट को फाइंड आउट करना बहुत ही आसान हो जाता है ओपन वाइंडिंग के केस में। अगर वही हम क्लोज, ये क्लोज वाइंडिंग है जहाँ पर स्टेटर ये है और ये रोटर है, ठीक है, तो रोटर और स्टेटर के बीच का जो एयर गैप है तीनों ही कंडीशन में सेम ही रखा गया है। ये है वन मिलीमीटर, यहाँ पर भी वन मिलीमीटर, यहाँ पर भी वन मिलीमीटर। क्लोज में क्या होता है कि बिल्कुल क्लोज्ड होता है, स्लॉट जो होते हैं बिल्कुल क्लोज होते हैं, और उसमें हम लोग बादा जस्ट लाइक अ पाइप की तरह होता है, उसके अंदर हम लोग वायर को डालते हैं। तो इसमें एडवांटेज क्या होता है क्लोज वाइंडिंग में कि एयर गैप बहुत कम होता है, जिसके वजह से अगर एयर गैप कम होता है तो हमने यहाँ पे एयर गैप कम होगा तो हमारा रिलैक्टेंस जो होगा वो भी कम होगा, रिलैक्टेंस हमारा कम होगा, रिलैक्टेंस कम होगा तो हमारा मैग्नेटाइजिंग करंट कम होगा, मैग्नेटाइजिंग करंट कम होगा तो हमारा जो पावर फैक्टर जो होगा वो इम्प्रूव करेगा। वही अगर हम बात करें ओपन वाइंडिंग है तो उसमें क्या होता है, एयर गैप बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो एयर गैप ज़्यादा होगा तो मैंने ग्रीन कलर से दिखाया कि एयर गैप ज़्यादा होगा और रिलक्टेंस ज़्यादा होगा, उससे मैग्नेटाइजिंग करंट ज़्यादा होगा और हमारा पावर फैक्टर क्या होगा, डिक्रीज कर जाएगा, मतलब पुअर पावर फैक्टर होगा, ठीक है। तो ये हमारा कंपैरिजन है क्लोज वाइंडिंग और ओपन वाइंडिंग में। सेमी क्लोज वाइंडिंग में भी मतलब मॉडरेट होता है, इसमें कुछ ज़्यादा है तो मतलब कुछ मतलब अगर हम सेमी क्लोज की बात करें तो यहाँ पर रिलक्टेंस ओपन के कंपेयर में कम होता है, ठीक है। और यहाँ पर भी डिफ़िकल्टी होती है, अब वाइंडिंग को जब हम डालते हैं स्लॉट्स में तो डिफ़िकल्टी होती है, लेकिन वही हम बात करें ओपन ओपन वाइंडिंग में तो वहाँ पर बहुत आसानी से हम लोग वाइंडिंग को डाल देते हैं स्लॉट्स में और कभी भी फॉल्ट होता है तो हम आसानी से उस फॉल्ट को पता कर लेते हैं किस वाइंडिंग में फॉल्ट ओकर हुआ है, ठीक है। तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है motor starts run at dash speed due to bearing fault. इसे हिंदी में पढ़ लेते हैं। बेयरिंग खराब होने की वजह से मोटर डैश गति में चलने लगती है, जिसका आंसर होगा स्लो, मतलब धीमी गति में चलने लगती है। तो ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और ये, और जब हमारा जो बेयरिंग खराब हो जाता है तो खरखराहट की आवाज़ भी सुनाई देती है, मतलब नॉइज़ प्रोड्यूस होता है मोटर में, ठीक है। तो ये रीज़न है जब हमारा बेयरिंग ख़राब हो जाता है तब हमारा जो मोटर है वो बहुत ही स्लो स्पीड में रोटेट करता है और उसमें नॉइज़ जो होता है, आवाज़ जो होता है बहुत ज़्यादा आती है। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है त्रिकला का 440 वोल्ट 50 हर्ट्ज प्रेरण मोटर में 5% की स्लिप है, रोटर ईएमएफ की अवधि होगी। तो हमें पता है कि जो 3 phase induction motor होता है उसमें क्या होता है कि जब हमारा मोटर स्टार्टिंग कंडीशन में होता है, मीन्स कहने का मतलब रोटर अभी स्टैंड स्टिल कंडीशन है, मतलब कहने का रोटर अभी स्थिर है, तो उस समय हमारी जो फ्रीक्वेंसी होती है, सप्लाई फ्रीक्वेंसी जितनी होती है, मान लीजिए हम सप्लाई फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज मान लेते हैं, तो हमारा रोटर की फ्रीक्वेंसी क्या होगी, 50 हर्ट्ज होगी स्टार्टिंग के टाइम में, ठीक है, जब हमारा रोटर स्टैंड स्टिल कंडीशन में। induction motor का जो रोटर है वो 80% ऑफ सिंक्रोनस स्पीड अचीव कर लेता है, तब हमारा जो रोटर फ्रीक्वेंसी होता है वो, वो होता है slip frequency, slip into supply frequency. तो वही हमारा वैल्यू होता है रोटर की फ्रीक्वेंसी की। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर हमारा गिवन क्या है, स्लिप। तो स्लिप हमारा गिवन है 0.05। क्यों? क्योंकि 5% गिवन है, तो ऑब्वियसली 5 डिवाइडेड बाय 100 इजकल टू क्या हो जाएगा, 0.05। तो हमारा स्लिप गिवन है 0.05। फ्रीक्वेंसी हमें पता है 50 हर्ट्ज, तो हमने फॉर्मूला बताया है कि rotor frequency is equal to हो जाएगा S into F, F is nothing but supply frequency. तो यहाँ पर हम लिखेंगे 0.05 इंटू 50, तो मेरे पास आंसर आएगा 2.5 हर्ट्ज, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन सी में गिवन है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है पूर्ण भार प्रेरण मोटर के शक्ति गुणांक होने की संभावना है। बोला जा रहा है जो 3 phase induction motor होता है वो जब फुल कंडीशन फुल लोड में है तब वहाँ का पावर फैक्टर, शक्ति गुणांक का मतलब होता है पावर फैक्टर कि कितनी होने की संभावना है। तो ये हमारा होता है 0.85 पश्च। पश्च मतलब होता है लेगिंग, मतलब ऑब्वियसली हमारा जो induction motor है इंडक्टिव नेचर का होता है, जिसके वजह से हमारा जो करंट है वो हमेशा वोल्टेज से लेग करता है। यहाँ पर लिखा है 0.85 परसेंट। यहाँ पे अग्र नहीं होगा, लीड कंडीशन नहीं होगा, क्योंकि हमारा जो INDUCTION MOTOR है वो कभी भी कैपेसिटिव नेचर का नहीं होता, वो इंडक्टिव नेचर का होता है, ठीक है। अगर वही आपसे क्वेश्चन पूछ देता है कि नो लोड की कंडीशन में, पूर्ण भार यहाँ पे ना, अगर बोल देता कि लोड नहीं है, भार नहीं लगा हुआ है, तब हमारा जो शक्ति गुणांक होगा वो कितना होगा 3 phase induction motor में, तो जनरली होता है zero point one five, zero point one five हमारा पावर फैक्टर होता है जब हमारा induction motor no load condition में होता है, मतलब भार नहीं होता उसमें। तो वही अगर हम ट्रांसफार्मर की बात करें, अब चलिए हम लोग एक चीज़ देख लेते हैं ट्रांसफार्मर और INDUCTION MOTOR में क्या कंपैरिजन है, मतलब दोनों में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो पहला हम लोग डिफरेंस जानते हैं कि जो ट्रांसफार्मर होता है उसका जो स्टार्टिंग करंट होता है, मतलब no sorry no load current जो होता है two to three percent of the rated current होता है, two to three percent of rated current. वही अगर हम बात करें INDUCTION MOTOR की, तो वहाँ पर जो हमारा नो लोड करंट होता है वो होता है thirty to fifty percent of rated current, ठीक है। अगर वही हम बात करें ट्रांसफार्मर में नो लोड पावर फैक्टर की, मतलब बिना लोड के जब पावर फैक्टर होता है वो कितना होता है, तो होता है zero point five, zero point three five से हम लोग अप्रोक्स मानते हैं 0.5 तक, ये वेरी करते रहता है, zero point three five to zero point five power factor. वही अगर हम INDUCTION MOTOR की बात करें तो वहाँ पे पावर फैक्टर होता है 0.15। तो हमने देखा कि यहाँ पर जो पावर फैक्टर होता है वो कम होता है ट्रांसफार्मर में नो लोड कंडीशन में, लेकिन INDUCTION MOTOR में बहुत ही कम होता है पावर फैक्टर। इसका क्या रीज़न है? होता है क्या है कि ट्रांसफार्मर में जो एयर गैप है, एयर गैप तो होता नहीं है पावर ट्रांसफार्मर में, और वहाँ पर जो कोर के कोर से हमारा जो क्या होता है ट्रांसफार्मर में, कोर से हमारा यहाँ पर कोर होता है, यहाँ पे बहुत सारी वाइंडिंग लगी होती है, यहाँ पे वाइंडिंग लगी होती है, और कोर से हमारा फ्लक्स ट्रांसफर होता है प्राइमरी टू सेकेंडरी, ठीक है। तो वहाँ पर जो रिलक्टेंस होता है, रिलक्टेंस जो होता है कम होता है, ठीक है। वही अगर हम बात करें INDUCTION MOTOR में तो रिलक्टेंस ज़्यादा होता है, क्योंकि हमने देखा है कि रोटर और स्टेटर के बीच एयर गैप होता है, ठीक है। यहाँ पर अगर स्टेटर है, यहाँ पर एक रोटर है, तो इन दोनों के बीच एयर गैप है, ठीक है। इस एयर गैप के वजह से रिलक्टेंस जो होता है बहुत ही ज़्यादा होता है INDUCTION MOTOR में कंपेयर टू ट्रांसफार्मर। अब मैंने बताया जब रिलक्टेंस ज़्यादा है, रिलक्टेंस ज़्यादा है तो हमारा क्या होगा, रिलक्टेंस इक्वल टू क्या होता है, एन आई बाई फाई, ठीक है। तो अगर रिलक्टेंस ज़्यादा है तो हमारा जो मैग्नेटाइजिंग करंट है वो भी ज़्यादा हो जाएगा। मैग्नेटाइजिंग करंट ज़्यादा होने पर पावर फैक्टर जो होता है वो हमारा क्या हो जाएगा, घट जाएगा, ठीक है, पावर फैक्टर डिक्रीज कर जाएगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो हमने फेजर डायग्राम पढ़ा होगा ट्रांसफार्मर में, ये जो होता है ई, ई को डिसाइड मतलब इंडिकेट करता है, ये हमारा करंट को इंडिकेट करता है, ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं फ्लक्स को, फ्लक्स ही बेटर रहेगा, ठीक है।
और दोनों ही ई और फाई के बीच का जो फेज डिफरेंस होता है वो 90 डिग्री का होता है, ठीक है। यहाँ पर हमारा होता है कोर करंट, ठीक है। कोर करंट जो होता है वो कांस्टेंट होता है, ठीक है, लेकिन हमारा जो मैग्नेटाइजिंग करंट है वो वेरी करता है रिलक्टेंस के हिसाब से। अगर मान लीजिए यहाँ पर मैग्नेटाइजिंग करंट ये है तो हमारा नो लोड जो करंट होगा वो कुछ इस टाइप का होगा। तो नो लोड करंट जो यहाँ पर मिला, इन दोनों के बीच का एंगल को थीटा बोलेंगे, ठीक है। तो हमारा पावर फैक्टर क्या हुआ, कोस थीटा। अब हम क्या करते हैं, मैग्नेटाइजिंग करंट को बढ़ाते हैं, मान लो लीजिए रिलक्टेंस बढ़ गया कोई कारण से, तो अब हमारा क्या होगा, नो लोड करंट सी है कुछ इस तरह आ जाएगा नो लोड करंट। तो अब हमारा जो पावर फैक्टर है वो क्या होगा, पावर फैक्टर क्या होगा, कुछ इस तरह का होगा। देखिए मैं ब्लैक कलर से दिखा रही हूँ, पावर फैक्टर इतना हो जाए, मतलब सॉरी थीटा इतना हो जाएगा, तो थीटा इतना हो जाएगा, तो थीटा बढ़ने से क्या होता है, पावर फैक्टर क्या होगा, घटेगा, तो हमारा पावर फैक्टर क्या हो जाएगा, घट जाएगा, ठीक है। अगर हम इस मैग्नेटाइजिंग करंट की बात करें तो हमारा पावर फैक्टर जो हो जाएगा वो घट जाएगा, ठीक है। तो यही कंडीशन होता है कि अगर ज़्यादा एयर गैप होने पर क्या होता है, पावर फैक्टर डिक्रीज कर जाती है। तो वही हमने देखा ट्रांसफार्मर में जो पावर फैक्टर है नो लोड कंडीशन में वो ज़्यादा है कंपेयर टू INDUCTION MOTOR, ठीक है। इसमें बहुत सारे और भी डिफरेंस है ट्रांसफार्मर और इंडक्शन में। पहला डिफरेंस तो मैंने बता दिया है कि इसमें जो रेटेड करंट होते हैं वो इतना होता है, और दूसरा मैंने बताया कि पावर फैक्टर दोनों में डिफरेंट होते हैं नो लोड कंडीशन में। ये दोनों ही कंडीशन मैंने नो लोड कंडीशन का बताया, ठीक है। दूसरा एक और होता है कि इसमें क्या होता है, ट्रांसफार्मर में कोई भी रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड नहीं होता है, नो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड। वही अगर हम बात करें INDUCTION MOTOR में तो इसमें रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड होता है। मैंने रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बहुत अच्छे से बताया है, बताया है यूथ बुक के पार्ट वन में। यूथ बुक के पार्ट वन एक्सप्लेनेशन में मैंने बहुत अच्छे से बताया रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के बारे में, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, ठीक है। अब क्या होता है कि इसमें क्या होता है, इन ट्रांसफार्मर में यहाँ पे कोई भी शॉर्ट सर्किट या सेकेंडरी वाइंडिंग को शॉर्ट सर्किट नहीं करते, लेकिन वो INDUCTION MOTOR में क्या होता है, रोटर को हम क्या करते हैं, शॉर्ट सर्किट कर देते हैं, ठीक है। तो ये सारे बेसिक डिफरेंस है ट्रांसफार्मर और INDUCTION MOTOR में। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है, ए द्विपिंजरी प्रेरण मोटर में होती है। पहला ऑप्शन है स्टेटर में दो श्रेणी वाइंडिंग, दूसरा में रोटर में दो श्रेणी वाइंडिंग, तीसरा बोल रहा है स्टेटर में दो समानांतर वाइंडिंग, फोर्थ बोल रहा है रोटर में दो समानांतर वाइंडिंग। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा डी, रोटर में दो समानांतर वाइंडिंग होते हैं, ठीक है। तो हम लोग पहले कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं, हो क्यों हम यूज करते हैं द्विपिंजरी प्रेरण मोटर। होता क्या है कि जब हमारे हम अगर बात करते हैं स्लिप रिंग INDUCTION MOTOR का और स्क्वायर केज INDUCTION MOTOR का, तो दोनों में डिफरेंस ये होता है कि स्लिप रिंग INDUCTION MOTOR में जो स्टार्टिंग टॉर्क होता है बहुत ही हाई होता है, स्टार्टिंग टॉर्क जो होता है बहुत ही हाई होता है स्लिप रिंग INDUCTION MOTOR में। वही अगर हम बात करें स्क्वायर केज INDUCTION MOTOR या फिर पिंजरी प्रेरण मोटर, तो वहाँ पर जो स्टार्टिंग टॉर्क होता है वो बहुत ही कम होता है, ठीक है। तो इस स्टार्टिंग टॉर्क को इम्प्रूव करने के लिए और रेसिस्टेंस को कम करने के लिए, स्टार्टिंग टॉर्क को इम्प्रूव करने के लिए और रेसिस्टेंस को कम करने के लिए। होता है क्या है कि स्टार्टिंग टॉर्क जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है रेसिस्टेंस का, ठीक है। तो जितना ही स्टार्टिंग टॉर्क कम होगा उतना ही रेसिस्टेंस कम होगा, ठीक है। तो हम स्टार्टिंग रेसिस्टेंस कम होगा, ठीक है। अब रेसिस्टेंस कम होने से क्या होता है, रेसिस्टेंस कम होगा तो क्या होगा, हमने जाना है कि जो हमारा 3 phase induction motor होता है स्टार्टिंग के टाइम में two to five percent of high starting जो करंट होता है two to five percent of the rated current होता है, मतलब बहुत ज़्यादा करंट होता है। तो उस करंट को लिमिट करने के लिए हमें क्या चाहिए कि स्टार्टिंग में जो रेसिस्टेंस होना चाहिए वो हाई होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, द्विपिंजरी प्रेरण मोटर का यूज करते हैं। उससे क्या होता है कि हमारा जो स्टार्टिंग रेसिस्टेंस है वो इंक्रीज कर जाता है और हमारा उसके वजह से स्टार्टिंग टॉर्क भी इंक्रीज कर जाता है, ठीक है। अब स्टार्टिंग टॉर्क इंक्रीज कर गया और स्टार्टिंग रेसिस्टेंस इंक्रीज कर गया, तो उससे क्या होगा कि जब हमारा current two to three percent of rated current आएगा स्टार्टिंग में, तो उसको क्या कर देगा, वो लिमिट कर देगा और हमें जितनी रिक्वायरमेंट है करंट को वो करंट मिल जाएगा स्टार्टिंग में। तो इससे हमारे जो मोटर है वो प्रोटेक्ट होते हैं, उन्हें सुरक्षा मिलती है, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा जान लेते हैं कि द्विपिंजरी प्रेरण मोटर जो होता है उसका रोटर का जो कंस्ट्रक्शन होता है वो किस तरह का होता है। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर देखिए दो प्रकार का हम लोग स्क्वायर केक induction motor में करते हैं। पहला करते हैं डीप बार। डीप बार करते हैं मतलब क्या करते हैं, स्लोट को बहुत ही मतलब बहुत ही डीप बना देते हैं, बहुत ही मतलब क्या मैं बोलूँ कि उसकी जो स्लोट की जो गहराई है उसको बढ़ा दिया जाता है डीप बार induction motor में, ठीक है। तो यहाँ पर जो स्लोट्स को बढ़ा दिया गया तो उसमें क्या होता है कि जब स्टार्टिंग के टाइम होता है, स्टार्टिंग का जब टाइम होता है तो हमारा क्या होता है कि क्रॉस सेक्शन एरिया जो होता है कंडक्टर का वो वो बहुत ही कम होता है, क्रॉस सेक्शन एरिया कम होता है। ऐसा क्यों? आपने पढ़ा होगा स्किन इफेक्ट के बारे में। स्किन इफेक्ट क्या होता है? स्किन इफेक्ट में क्या होता है कि जब हम एसी सप्लाई देते हैं तो करंट, मान लीजिए कंडक्टर है तो करंट जब फ्लो करता है वो सिर्फ कंडक्टर के सरफेस पे फ्लो करता है, उसके इनर पार्ट में नहीं फ्लो करता है। तो हम बोल सकते हैं कि क्रॉस सेक्शन एरिया इस टाइम जब एसी करंट फ्लो कर रहा है तो क्रॉस सेक्शन एरिया कम है, तो क्रॉस सेक्शन एरिया कम है तो रेसिस्टेंस क्या होगा, हाई होगा, ठीक है। तो हमने क्या देखा कि हमारा रेसिस्टेंस बढ़ गया, तो हमको इनिशियल में क्या चाहिए था, रेसिस्टेंस ज़्यादा चाहिए था, हमको मिल गया। लेकिन जैसे जैसे हमारा क्या होता है कि जैसे rotor 80% of synchronous speed achieve कर लेता है, 80% ऑफ सिंक्रोनस स्पीड अचीव कर लेता है, तो हमारा जो रोटर फ्रीक्वेंसी होता है वो क्या हो जाता है, स्लिप फ्रीक्वेंसी। मतलब जो स्लिप होता है उससे प्रोडक्ट करते सप्लाई फ्रीक्वेंसी का वो हो जाता है रोटर फ्रीक्वेंसी। एज्यूम करते हैं कि हमारा जो सप्लाई फ्रीक्वेंसी है वो 50 हर्ट्ज है, ठीक है। तो हमारा जो रोटर फ्रीक्वेंसी होगा वो एज्यूम कर लेते हैं कि 2 हर्ट्ज है, बहुत ही कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि स्लिप हम मान लिए कि 0.04 है, ठीक है। स्लिप हमारे पास 0.04 है, तो स्लिप हमारा 0.04 है। अब हम उसको प्रोडक्ट करेंगे फ्रीक्वेंसी के साथ तो हमको मिलेगा टू हर्ट्ज, ठीक है। तो देखिए सप्लाई फ्रीक्वेंसी बहुत ही कम हो गया, तो हम मान सकते हैं ना कि हमारा जो सप्लाई फ्रीक्वेंसी वो नेग्लिजिबल है, मतलब ना के बराबर है। नेग्लिजिबल का मतलब ना के बराबर होना। तो अब क्या होगा, हमारा जो करंट जो फ्लो होगा कंडक्टर में वो यूनिफॉर्मली फ्लो होगा, सभी में करंट फ्लो होगा। तो सभी में करंट फ्लो होगा तो क्रॉस सेक्शन एरिया क्या हो जाएगा हमारा, बढ़ जाएगा। अब क्रॉस सेक्शन एरिया बढ़ गया तो रेसिस्टेंस क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो इससे क्या हो रहा है कि डीप बार जो हम INDUCTION MOTOR यूज़ कर रहे हैं तो हमको स्टार्टिंग में जो रेसिस्टेंस ज़्यादा चाहिए वो मिल गया। उसके बाद जैसे हमारा जो रोटर 80% ऑफ सिंक्रोनस स्पीड अचीव कर लेता है तो हमारा जो रेसिस्टेंस है वो घट जाता है, तो उससे हमारा जो वोल्टेज ड्रॉप होता है रेसिस्टेंस की वजह से वो कम हो जाता है, कम हो जाता है। तो जितना रिक्वायरमेंट हमको था वो चीज़ मुझे मिल गया। होता क्या है कि अगर रेसिस्टेंस मेरा रनिंग कंडीशन में भी ज़्यादा रहेगा तो हमारी इफिशियंसी क्या हो जाएगा, डिक्रीज करेगा, मतलब पुअर इफिशियंसी मिलेगी। तो हमें जो चाहिए था, गुड इफिशियंसी चाहिए था, वो भी मुझे मिल गया, और मुझे स्टार्टिंग टॉर्क ज़्यादा चाहिए था वो भी मुझे मिल गया। स्टार्टिंग टॉर्क किस पे डिपेंड करता है, स्टार्टिंग रेसिस्टेंस पे। स्टार्टिंग टॉर्क डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है स्टार्टिंग रेसिस्टेंस का। तो स्टार्टिंग रेसिस्टेंस मेरा हाई था तो मुझे स्टार्टिंग टॉर्क भी हाई मिल गया, तो ये भी मुझे मिल गया। और दूसरा मुझे मिल गया कि जब हम रनिंग कंडीशन में आया तो मेरा रेसिस्टेंस घट गया, जिससे हमारा इफिशियंसी भी इम्प्रूव, मतलब इफिशियंसी पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा ज़्यादा, ठीक है। तो ये हमारा एडवांटेज, एडवांटेज था deep, deep bar induction motor का। अब हम लोग चलते हैं, अच्छा एक और चीज़ देख लेते हैं कि जो नॉर्मल होता है वो इस टाइप का होता था, जो नॉर्मल स्लॉट्स बनाए जाते थे वो इस टाइप के बनाए जाते थे। अब डीप बार के इस तरह के स्लॉट बनाए जाते हैं या फिर इस तरह के, जैसा रिक्वायरमेंट होता है उस हिसाब से स्लॉट को बनाया जाता है। अब हम आ जाते हैं जो हमारे क्वेश्चन में पूछा गया उसकी ओर। ये है ड्यू पिंजरी INDUCTION MOTOR या फिर बोल सकते हैं प्रेरण मोटर, कुछ इस टाइप का कंस्ट्रक्शन होता है इसका, ठीक है। ये हमारा जो पार्ट है ये रोटर पार्ट है, ये नथिंग बट रोटर पार्ट, ठीक है। रोटर में देखिए हमने दो स्लॉट्स बनाए हुए हैं, एक इसको हम बोलते हैं आउटर केक, इसको बोलते हैं, ये वाले पार्ट को बोलते हैं इनर केक। ये वाले पार्ट जो हमारे हैं वो होते हैं इनर केक, ये हमारा है आउटर केक, ठीक है। तो आउटर केक में जो हम लोग बार यूज करते हैं वो हमारे यहाँ पर यूज करते हैं एल्युमिनियम, ब्रास, ये सभी के वायर, वायर यूज करते हैं यहाँ पर। लेकिन वही हम इसमें देखते हैं तो इसमें हम जो वायर यूज करते हैं वो यूज करते हैं कॉपर, ठीक है। और ये हमारा एयर गैप है इन दोनों के बीच, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं कंस्ट्रिक्शन। इसमें भी वही स्किन इफेक्ट का ही यहाँ पर भी होता है। होता क्या है कि एक्चुअली जब हमारा करंट फ्लो होता है रोटर में, रोटर कंडक्टर में, तो उस समय रेसिस्टेंस बहुत हाई रहता है, और जैसे ही हमारा जो रोटर है synchronous speed less than synchronous speed achieve कर लेता है तो हमारा जो रेसिस्टेंस है वो डिक्रीज कर जाता है, जिससे हमारा एफिशिएंसी पर ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है रेसिस्टेंस का।
ठीक है। और हमें जो स्टार्टिंग टॉर्क हाई चाहिए तो वो भी हमें मिल जाता है। जैसा मैंने बताया था डिप बार का जो प्रोसेस है वही हमारे यहाँ पर भी प्रोसेस है, कैसे इसका रेसिस्टेंस हाई होता है। एक्चुअली होता है क्या है कि दोनों में डिफरेंस अगर कोई पूछ दे कि क्या है डिप बार और डबल केग induction motor में डिफरेंस, तो होता है क्या है, डिप बार में हम लोग जो वायर यूज करते हैं एक ही मटेरियल का वायर यूज करते हैं, लेकिन इसमें हम लोग दो मटेरियल के वायर यूज करते हैं। एक पहला जो ऊपर में जो आउटर केक में जो वायर यूज करते हैं वो एल्युमिनियम का या फिर ब्रास का यूज करते हैं, वही हमारा जो इनर केक में जो हम वायर यूज करते हैं वो यूज करते हैं कॉपर का, ठीक है। तो यहाँ पर हम दोनों ही दोनों ही स्लॉट्स में या फिर दोनों ही केक में डिफरेंट डिफरेंट वायर यूज करते हैं, लेकिन ऐसा हम लोग डिप बार में नहीं करते, ठीक है। तो ये हमारा डिफरेंस है। अब हम लोग थोड़ा फेजर डायग्राम देख लेते हैं कैसा फेजर डायग्राम होता है। जैसे कि अगर हम इनर केज में यहाँ पर ग्राफ बना दी हूँ, या स्टार्टिंग टॉर्क वर्सेस स्लिप का ग्राफ है, ठीक है। तो तो जब हमारा इनर केक वर्क करता है तो उस समय जो स्टार्टिंग टॉर्क वर्सेस स्लिप का जो ग्राफ होता है कुछ इस तरह का होता है, ठीक है। जब हमारा इनर केक वर्क करता है और जब हमारा आउटर केक वर्क करता है तो उसका जो सिर्फ आउटर केक वर्क कर रहा है तो हमारा जो स्टार्टिंग टॉर्क वर्सेस स्लिप का जो ग्राफ होगा वो ये वाले होंगे, ठीक है। लेकिन जब हमारा, क्योंकि हमारा जो वर्क हो रहा है, जब हमारा रोटर जो है 80% ऑफ सिंक्रोनस स्पीड अचीव कर लेता है तब हमारा इनर केक और आउटर केक दोनों ही काम करते हैं, तो जो कंबाइंड हमको जो मिलेगा ग्राफ वो कुछ इस तरह का मिलेगा, ठीक है। ये जो ग्राफ यहाँ पे शो किया जा रहा है उस टाइप का ग्राफ मिलेगा, ठीक है। तो हमने देखा कि यहाँ पर स्टार्टिंग टॉर्क है काफ़ी ज़्यादा है। ये ग्राफ कैसे बन रहा है, अगर मान लीजिए यहाँ पर यहाँ पर चार है, यहाँ पर तीन है, ठीक है, तो तीन प्लस चार सात, तो कुछ यहाँ पर आएगा। उसी तरह हम लोग इसको एडअप करके हम लोग इसको इस ग्राफ को बनाए हैं इन दोनों के हेल्प से, इनर केक के ग्राफ और आउटर केक के ग्राफ से हम जो एक्चुअल ग्राफ है उसको बनाए, ठीक है। क्वेश्चन में हमसे पूछा था पूछा गया था कि जो हमारे द्विपिंजरी जो प्रेरण मोटर होता है उसमें जो रोटर में जो रोटर में जो वाइंडिंग होती है, जो दो वाइंडिंग होती है वो समानांतर होता है या फिर श्रेणी में होता है। तो हमारा हमने देखा यहाँ पर फिगर में दिख रहा है कि दोनों ही समानांतर लगे हुए हैं। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है स्लिप नियंत्रण का प्रयोग करते हुए पिंजड़ी प्रेरण मोटर का गति नियंत्रण कार्यान्वयन इनमें से किसका प्रयोग करते हुए किया जाता है। पहला ऑप्शन है पोल बदलकर, दूसरा है स्टेटर आवृत्ति नियंत्रण, तीसरा है सोपानी नियंत्रण, फोर्थ है स्टेटर वोल्टता नियंत्रण। कि स्लिप नियंत्रण का प्रयोग करते हुए पिंजरी प्रेरण मोटर का गति नियंत्रण कार्यान्वयन इनमें से किसका प्रयोग करते हुए किया जाता है। वो है स्लिप को कंट्रोल कर स्लिप को कंट्रोल करके स्लिप को कंट्रोल करके स्पीड को जो कंट्रोल किया जाता है, जो हमारा स्पीड है INDUCTION MOTOR का उसको कंट्रोल किया जाता है वो किसके द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा स्टेटर वोल्टता नियंत्रण, स्टेटर वोल्टता नियंत्रण। अब हम लोग देखेंगे कैसे ऐसा होता है। हम स्लिप को कंट्रोल करके हम स्पीड को कंट्रोल कर दे रहे हैं by the help of stator वोल्टता नियंत्रण, ठीक है। ये कैसे हो रहा है हम लोग इसको बहुत डीपली से जानेंगे। आपने जब पढ़ा होगा स्टार्टिंग टॉर्क, रनिंग टॉर्क और एक होता है मैक्सिमम टॉर्क, तो हमने देखा होगा, आपने भी देखा होगा कि मैक्सिमम टॉर्क जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वी स्क्वायर। वही अगर हम बात करते हैं स्टार्टिंग टॉर्क का तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वी स्क्वायर का। लेकिन हम जब बात करते हैं रनिंग टॉर्क का तो उस समय हमारा जो जो हमारा टॉर्क होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है स्लिप इंटू वी स्क्वायर, ठीक है। तो हम लोग को स्टार्टिंग और स्टार्टिंग टॉर्क से कोई इंटरेस्टेड नहीं है क्योंकि हमको स्पीड नियंत्रण की रिक्वायरमेंट होती है रनिंग कंडीशन में, ठीक है। तो रनिंग कंडीशन पे हम आते हैं। तो रनिंग कंडीशन का क्या हमने देखा कि जो रनिंग टॉर्क है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल स्लिप इनटू वोल्टेज का स्क्वायर, ठीक है। तो हम यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि स्टेटर वोल्टेज नियंत्रण के द्वारा हम लोग स्लिप को कंट्रोल करके स्पीड को कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। ये कैसे हो रहा है, हम क्या करते हैं वोल्टेज को वेरी कराते हैं। वोल्टेज को कैसे वेरी करवा रहे हैं, by the help of auto transformer, ठीक है। ऑटो ट्रांसफार्मर का यूज करके हम वोल्टेज को वेरी करा रहे हैं, ठीक है। तो वोल्टेज वेरी कर रहा है, मान लीजिए वोल्टेज को मैंने घटाया तो हमारा स्लिप बढ़ेगा। क्यों स्लिप बढ़ेगा? क्योंकि मुझे रनिंग टॉर्क जो है उसको कांस्टेंट रखना है। रनिंग टॉर्क को क्या रखना है, कांस्टेंट रखना है। अगर हमारा स्लिप जब बढ़ेगा, अगर स्लिप बढ़ रहा है तो हम जानते हैं कि जब स्लिप बढ़ता है तो हमारा स्पीड क्या है वो घटेगा। क्यों घटेगा? क्योंकि slip is nothing but N S minus N R, ठीक है, divided by N S into hundred, ठीक है। तो हमारा जब स्लिप बढ़ेगा तो हमारा जो स्पीड है वो घट जाएगा, रोटर स्पीड जो है वो घट जाएगा। यहाँ पे ध्यान रखिए रोटर स्पीड की बात हो रही है, स्पीड जो हम नियंत्रण कर रहे हैं वो रोटर की स्पीड को नियंत्रण कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन इसमें एक डिसएडवांटेज ये है स्टेटर वोल्टता नियंत्रण में कि इसको हम बहुत ज़्यादा रेंज तक हम इसके वोल्टेज को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। एक लिमिट तक के वोल्टेज लिमिट तक के वोल्टेज को हम वेरी करा के स्पीड को कंट्रोल किया जा सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा स्पीड को कंट्रोल नहीं किया जा सकता है with the help of stator वोल्टता नियंत्रण। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है short circuit test determine. Short circuit test जो होता है वो क्या डिटरमाइन करता है? तो शॉर्ट सर्किट टेस्ट जो होता है कॉपर लॉस को डिटरमाइन करता है। INDUCTION MOTOR में हम लोग शॉर्ट सर्किट टेस्ट करते हैं तो शॉर्ट सर्किट टेस्ट जो होता है कॉपर लॉस को डिटरमाइन करता है। और वही हम बात करते हैं ओपन सर्किट टेस्ट का, तो वो डिटरमाइन करता है आयरन लॉस को। और iron loss is nothing but hysteresis loss plus sorry iron loss is equal to होता है hysteresis, iron loss is equal to होता है hysteresis loss plus eddy current loss, ठीक है।
तो हम लोग by the open circuit test से हम लोग फाइंड आउट करते हैं आयरन लॉस को और शॉर्ट सर्किट टेस्ट से हम लोग फाइंड आउट करते हैं कॉपर लॉस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when a motor is switched on the rotor frequency is. जब हम मोटर को स्विच ऑन स्विच्ड ऑन किए हैं तो हमारा रोटर फ्रीक्वेंसी क्या होगा। इसे हिंदी में पढ़ लेते हैं। जब एक मोटर को चालू किया जाता है तब घूर्णक की आवृत्ति डैश होती है, मतलब रोटर की आवृत्ति क्या होती है। तो मैंने बताया था बताया था कि जब स्टार्टिंग कंडीशन में जो हमारा रोटर का जो फ्रीक्वेंसी होता है सेम ही होता है जो सप्लाई फ्रीक्वेंसी होता है, मतलब rotor frequency is equal to supply frequency. लेकिन जैसे हमारा रोटर जब 80% ऑफ सिंक्रोनस स्पीड अचीव कर लेता है तो हमारा जो रोटर फ्रीक्वेंसी हो जाता है वो स्लिप इनटू सप्लाई फ्रीक्वेंसी हो जाता है। तो जो रोटर फ्रीक्वेंसी होता है उस टाइम में वो लेस देन होता है सिंक्रोनस स्पीड, ठीक है, sorry less than supply frequency. Rotor frequency जो होता है लेस देन सप्लाई फ्रीक्वेंसी होता है। तो यहाँ पर option A sorry option B जो है वो करेक्ट होगा, सेम एज सप्लाई फ्रीक्वेंसी। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है if the slip of the rotor of induction motor is half the value of rotor reactance become. Hindi में पढ़ लेते लेते हैं, यदि एक प्रेरण मोटर में घूर्णन की स्लिप आधी हो जाए तो घूर्णक का रिएक्टेंस होगा। तो हम लोग जानते हैं कि जो स्लिप होता है वो इक्वल टू होता है R two by X two, ठीक है। हम क्या कर रहे हैं, स्लिप को हाफ कर रहे हैं, तो स्लिप को हाफ कर रहे हैं तो हमारा जो रिएक्टेंस होगा इसको लिख सकते हैं half into R two by X two. तो हमारा जो रिएक्टेंस मिलेगा X two is equal to two into R two, तो रिएक्टेंस क्या हो जाएगा हमारा डबल हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट होगा, दो गुना।